जम्मू में सीज हुई है आसिम रियास की गाड़ी रूबी कॉन जिस गाड़ी के टायर भी बाहर थे और शीशे भी थे काले बिग बॉस का सेलिब्रिटी होगा या फिर बॉलिवूड का सेलिब्रिटी होगा आसिम रियास तो होता रहे लेकिन कानून सब के लिए एक है यह आसिम रियाज है और आसिम रियाज की गाड़ी आप देख सकते हैं अंदर एक गाड़ी लगी है पुलीस टेशन के अंदर रूबी कॉन और इस गाड़ी को पूरी तरह से यह गाड़ी जो है जेड ब्लैक शीशे थे और हमारी जो गांदिनेगर पूलीस है उन्होंने जो है इसे वहाँ पर रोका और जब वहाँ पर रोका तो इसने पूरी गाड़ी जो है पूरे ब्लैक जे बिग बॉस का सेलिब्रिटी होगा या फिर बॉलिवूड का सेलिब्रिटी होगा आसिम रियास तो होता रहे लेकिन कानून सबके लिए एक है इस समय आप देख रहे हैं गोल मार्किट में जो यहाँ पर पुलीस की तरफ से पुरा चेकिंग चल रही है यहीं पर आसिम रियास भी जम्मू आया हुआ था और अपनी गाड़ी लाल रंग की रूबी कॉन लेकर निकल रहा था जिसके टायर भी गाड़ी से बाहर थे जो लीगली सही नहीं है और दूसरा गाड़ी के शीशे भी पूरे काले थे जेड बलैक शीशे थे और यहां से जब वो निकल रहा था तो हमारे जब पुलीस कर्मी हैं उन्होंने से रोका और उसके बाद उसकी गाड़ी जो है सीज की बिग बॉस का सेलिब्रिटी होगा या फिर बॉलिवूड का सेलिब्रिटी होगा आसीम रियास तो होता रहे लेकिन कानून सबके लिए एक है इस समय आप देख रहे हैं गोल मार्किट में जो यहां पर पुलीस की तरफ से पुरा चेकिंग चल रही है यहीं पर आसीम रियास भी जम्मू आया हुआ था और अपनी गाड़ी लाल रंग की रूबी कॉन लेकर निकल रहा था जिसके टायर भी गाड़ी से बाहर थे जो लीगली सही नहीं है और दूसरा गाड़ी के शीशे भी पूरे काले थे जेड बलैक शीशे थे और यहां से जब वो निकल रहा था तो हमारे जब पुलीस कर्मी है उन्होंने से रोका और उसके बाद उसकी गाड़ी जो है सीज की मैं आपको ये भी बता दूँ जैसे मैंने पहले कहा कानून सबके लिए एक है चाहे कोई भी सेलिब्रिटी हो आसीम रियाज सेलिब्रिटी होगा लेकिन कानून की अगर बात होगी तो पहले कानून उसके बाद बाकी सब चीजे जब हमने गांधी नगर पुली स्टेशन के बाहर से जब कवर कर रहे थे उस समय भी आसीम रियाज जो है गाड़ी में बाहर निकला और एक इशारा करते हुए निकला उंगली से इशारा कर रहा था हम भी जानते हैं वो क्या इशारा कर रहा था और वो खुद भी जानते हैं वो क्या इशारा कर रहा था लेकिन क्या ए हमारे पुलीस कर्मियों को जिन्हों ने चाहे कोई सेलिब्रिटी था उसकी गाड़ी को सीज किया और जम्मू में सीज हुई है आसिम रियास की गाड़ी रूबी कॉन जिस गाड़ी के टायर भी बाहर थे और शीशे भी थे काले थोड़ा इदर आओ यह आसिम रियास है और आसिम रियास की गाड़ी आप देख सकते हैं अंदर एक गाड़ी लगी है पुलीस टेशन के अंदर रूबी कॉन और इस गाड़ी को पूरी तरह से यह गाड़ी जो है जेड ब्लैक शीशे थे और हमारी जो गांदिनगर पुलीस है उन्होंने जो है इसे वहाँ पर रोका और जब वहाँ पर रोका तो इसने पूरी गाड़ी जो है पूरे ब्लैक जेड ब्लैक गाड़ी के शीशे थे और जो आप जानते हैं कि लिगली नहीं है आप गाड़ी क पूरी तरह से काले नहीं रख सकते हो यह वहाँ पर जा रहा था लेकिन गोल मार्किट में इसे रोका गया जिसका वीडियो भी हमारे पास है हम आपको वीडियो भी दिखाएंगे और मैं सल्यूट करूंगा हमारी गांधी नगर पुलीस को जिन्हों ने इसे वहाँ पर रोका और अभी भी आप देख सकते हैं गाड़ी अंदर पुलीस टेशन के अंदर लगी हुई है यही वो गाड़ी है जो रूबी कॉन गाड़ी है वो आप देख सकते हैं रेड कलर की गाड़ी है यह सामने और जब इसे पकड़ा तो यह जो है हमारे पुलीस कर्मियों को बोल रह सकता था ये आसिम और ये आया हुता और ठीक है हमारे जम्मू कि शान असिम रियाज लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वह गारी के काले शीशे करके निकलेगा तो एसी म आधे पर such अबार देखने एक बार फिरसे मैं आपको दिखांगा यह पैसे लेंट कड़ी की गाड़ी है, रूबि कॉन जिसके पूरे शीशे जो हैं ज़ेट बलैक इस गाड़ी के शीशे हैं और ये जब गोल मार्केट से निकल आ था तो हमारी पुलीस का वहाँ पर नाका लगा हुआ था हमारी गांदिनेगर पुलीस का और हमारे जो पुलीस के जितने भी यूवा हैं अपने पुलीस कर्मी हैं उन्होंने जो है इसे रोका और ये पूछा कि भई ये गाड़ी तो गांदिन अगर पंकर शर्मा जी को और उनकी पूरी टीम को जिन्होंने चाहे आसिम रियाज हो चाहे कोई भी सेलिब्रिटी हो लेकिन अगर कानून तोड़ेगा तो उसके उपर जो है कारवाई होगी ही होगी चाहे वो कोई भी सेलिब्रिटी हो ये आसिम रियाज की गाड कानून नहीं तोड़ सकता देखते रहें जेके मीडिया धन्यवाद राम राम